नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के aaklanpariksha की तैयारी को ले। तो आप सभी का aaklanpariksha बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए आप सभी तैयारी में जरूर जुड़ लग जाएंगे। और जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे जुड़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि नहीं जुड़ने से यहाँ पर पास होते होते भी आदमी फेल कर जाता है। इसलिए इससे आप इसको छोटे एवज में नहीं लेंगे। ये जो aaklanpariksha है इससे आपको वेतनमान भी मिल सकता है। ये आप दिमाग में नहीं रखेंगे कि ये तो आकलन है, सिर्फ दस परसेंट के लिए हम दे रहे हैं। सरकार का कब दिमाग घूमेगा कोई गारंटी नहीं है। जितने पास रहेंगे उन सभी को वेतनमान दे देंगे और जो पास नहीं रहेंगे उनको वेतनमान नहीं मिलेगा। तो आप जुड़ करके पढ़िए। चलिए दोस्तों, अब एक बात बता दें, यदि आप jharkhand में sahaykadhyapk aaklanpariksha की तैयारी में महसूस कर रहे हैं कि हम नहीं पास कर पाएंगे, महसूस कर रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, महसूस कर रहे हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, कहाँ जुड़ें, किससे जुड़े, कैसे तैयारी करें जिससे हंड्रेड परसेंट हम पास करें, क्या पढ़ लें, तो ऐसे दिमाग में बहुत सी बातें सभी की चल रही है। तो सभी की जब ऐसी बातें चल रही है तो उन सभी का एक ही इलाज है कि आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़िए, कहीं जुड़िए या न जुड़िए, अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, आप पास कर जाइएगा। क्योंकि सफलता इतनी आसान चीज़ नहीं होती, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अब रही बात कि आप अपने टेक्स्ट बुक से संबंधित आधारित प्रश्न को नहीं ढूंढ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, आपके पास समय नहीं है क्योंकि पारिवारिक हो गए हैं, तो आपके लिए हम यहाँ पर हमारा यूट्यूब टीम काम कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ sahaykadhyapk aaklanpariksha पर ही हमारा टीम काम कर रहा है। तो आप सभी को बहुत ही सफिशिएंट मटेरियल, एनसीईआरटी सारे टेक्स्ट बुक का नोट्स, पीडीएफ मटेरियल और उसी, उसी स्तर का प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट सारा तैयार किया जा रहा है और आपको यहाँ पर दिया जाता है और आप उसे जुड़ करके तैयारी, चाहे आप कहीं भी रहें, कहीं भी कुछ, कुछ करें, शाम को भी आपको समय मिलता है तो आपके व्हाट्सएप पर सारा चीज़ डाला हुआ रहेगा, वहाँ से जा करके आप एक बार पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए और उसके बाद देखिए आपका जो है एक सौ एक परसेंट पास होने का गारंटी आपको बनता है। तो आपको जितना नोट्स मटेरियल दिया जाए, जितना वीडियो दिया जा रहा है, बस वीडियो को देख लीजिए, नोट्स को पढ़ लीजिए और दिक्कत है तो बात कर लीजिए nine six three one zero five four two two six पर, यहाँ आपको सारी समस्या का समाधान मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के बाद इस फ़ोन नंबर पर जरूर कॉल करेंगे। तो चलिए चलते हैं।
तो आज हम यहाँ पर आपको जो है हिंदी के टॉप थर्टी प्रश्न लेकर के आए हुए हैं, जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय से संबंधित सारी जानकारियां यहाँ पर हम लोग एकत्रित करेंगे। अब आपको हम बता दें, आज उपसर्ग और प्रत्यय का ये पहला क्लास आपका है, जिसमें आज हम केवल उपसर्ग को ही देखेंगे। और इस उपसर्ग में, इस उपसर्ग में केवल वैसे प्रश्न, पहले देखिए आपको नोट्स हमने दे दिया है और उसके बाद इस उपसर्ग में केवल वैसे ही प्रश्न को हमने शामिल किया है जो अब तक अभी jharkhand में जितने एग्जाम हुए हैं और जो आए हुए उपसर्ग हैं उन्हीं प्रश्नों को हम यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न के रूप में लेकर के आए हुए हैं। तो आप केवल वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहिएगा और सारे उपसर्ग को देख लीजिएगा कि किस तरह से हम लोग उपसर्ग को छांटते हैं। आज के बाद आपको उपसर्ग में किसी तरह की कोई भी समस्या नहीं आएगी। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा, देखते रहिएगा और अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। और आप यहाँ से नोट्स जो हमारा है चार सौ निन्यानवे रुपये का, वो जरूर परचेज कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आगे।
देखिए हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, हम खुद ही इस नोट्स को बनाते हैं और आप लोग को दे रहे हैं। देखिए उपसर्ग क्या है, ठीक है। उपसर्ग के बारे में कहा जाता है कि जो शब्दांश मूल शब्द के आरंभ या कोई कहता है प्रारंभ या कोई कहेगा पहले लग कर या को कह सकते हैं जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देता है, उन्हें उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। मतलब अब देखिए इसका मतलब हुआ क्या, तो देखिए यहाँ पर हमने इसका सारणी बना दिया है आपको, ठीक है। देखिए मूल शब्द ना, देखिए यहाँ पर क्या है आपका, ये मूल शब्द है, मूल शब्द, हाँ, और उसमें प्रारंभ में जो हम पहले जोड़ना है अभी लगा दिए, तो अब उसके मान जो मूल शब्द था उसमें हमने अभी जोड़ा है तो बन क्या गया, अभिमान। अभिमान अर्थ बदल गया ना, अभिमान का मतलब क्या हो गया, घमंड हो गया, हो गया। तो देखिए मूल शब्द में जो जुड़ता है पहले, तो मूल शब्द मान है, उसमें आपने क्या जोड़ा, अभी। तो अभी जो आपने जोड़ा है तो ये जो अभी है वो आपका उपसर्ग है, ठीक है। चलिए उसी तरह से देखिए मान है, क्या है आपका, मान है, मूल शब्द मान, मान में आप क्या लगा दिए, अप, बन गया अपमान। तो आपसे पूछेगा कि अपमान में कौन उपसर्ग है, तो देखिए मान एक शब्द होता है, मूल शब्द हुआ, और उसमें आप अप लगा दिए तो अपमान बना। तो अपमान जो है वो उसमें आपका जो उपसर्ग है वो आपका क्या हो गया, अप हो गया, ठीक है। उसी तरह से मान, मान है, उसमें हमने क्या लगाया, अनु, अनु एक नया शब्द हमने पहले जोड़ा है तो बना है आपका अनुमान, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, अनु जो है यहाँ पर उपसर्ग है। अब देखिए एक बात बता रहे हैं, ये सारे चीज को आप देख लिए। अब इसमें हम ऐसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न को शामिल किए हैं जो अब तक jharkhand में जितने एग्जाम हुए हैं और जो उपसर्ग से आए हैं उस क्वेश्चन को हम दिए हैं। तो आप नीचे देख लीजिएगा लास्ट में सारे क्वेश्चन को, और कितना आप सही कर पा रहे हैं वो भी हमको बताइएगा, ठीक है। तो देखिए प्रिय ये मूल शब्द है, इसमें हम जोड़ दिए अति, तो क्या बना, अति प्रिय, यानी इसमें अति क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। मुख मूल शब्द है, उसमें क्या जुड़ा हुआ है, अभी, अभी हमने जोड़ा तो बन क्या जाता है नया शब्द, अभिमुख, यानी अभिमुख में अभी क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। चलिए अब देखिए जो प्रश्न आए हुए हैं अब तक उपसर्ग से, केवल उपसर्ग का ही आज आपको हम दिखाने जा रहे हैं। कल इसका जो सेकेंड वीडियो आएगा वो आपका प्रत्यय का हो जाएगा, तो प्रत्यय के वीडियो को हम यहाँ पर बना रहे हैं, छांट रहे हैं, आपको मिल जाएगा सारा नोट्स, सारा पीडीएफ, सारा वीडियो आपको मिलने वाला है टॉपिक वाइज। चलिए ठीक है, देखिए इस तरह से नोट्स भी हमने बना दिया है आपका। अधिग्रहण में कौन सा उपसर्ग है, ठीक है। ये देखिए हाई स्कूल जो एग्जाम हुआ है ना, उसमें आपका अधिग्रहण का आया हुआ प्रश्न है। अधिग्रहण में कौन सा उपसर्ग आपसे पूछा गया है। देखिए कैसे करते हैं उपसर्ग और प्रत्यय।
देखिए जिनको संधि विच्छेद आता है ना, यदि आपको संधि, हाँ, संधि विच्छेद करने यदि आपको आता है तो आप समझिए कि उपसर्ग के मास्टर हो गए, ठीक है। तो मेन संधि विच्छेद ही उपसर्ग को बताता है। तो संधि विच्छेद हम करते हैं तो दो भाग में टूटता है। तो जो पहला भाग होता है, प्रारंभ वाला भाग, वो उपसर्ग होता है, उसी को लेना पड़ता है। तो अब देखिए अधिग्रहण में हमने पूछा था, तो यहाँ पर देखिए हम बना दिए आपको इसी तरह का सारा कुछ बनाया हुआ आपको। अधिग्रहण हमने किया तो इसको हम जब तोड़ते हैं, संधि विच्छेद करते हैं, तो अधि होता है और ग्रहण होता है। तो जो मूल शब्द ग्रहण, ग्रहण जो है ये मूल शब्द है, और मूल शब्द के पहले क्या लगा, अधि लगा। तो जो पहले लगता है, जो प्रारंभ में लगता है, जो प्रारंभ में जुड़ता है, शुरू बार जुड़ता है, वही उपसर्ग होता है। तो इसमें अधि होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा ना, राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अब देखिए अनुकरण, अनुकरण में कौन सा उपसर्ग है। अनुकरण को आप तोड़िए ना, देखिए अनुकरण को आप जब तोड़िएगा तो अनुजोड़करण होगा। क्या होगा बताइए, अनुजोड़करण होगा। तो ये जो पहले जुड़ गया, पहले जो जुड़ा यानी करण मूल शब्द है, उसमें पहले जुड़ा अनु, तो अनु जो जुड़ा ना वही देखिए आपका हो गया उपसर्ग। तो एकदम दिमाग में रखिएगा कि जो पहले आवेगा ना उसको उपसर्ग हम लोग कहेंगे, ठीक है। तो ये अनु जो है उपसर्ग है इसमें, ये, ये भी आपका हाई स्कूल का आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। जितने प्रश्न आए वही। और देखिए नोट्स जो हमसे परचेज किए हैं आप लोग सभी को, उनके लिए देखिए यहाँ बनाया हुआ है ना अनुकरण, तो अनु जोड़ करण, तो ये पहले जो पहले आया वो उपसर्ग है, तो ये उपसर्ग हो गया इसमें अनु, ठीक है। चलिए अब देखिएगा अपवाद, अपवाद में कौन सा उपसर्ग है, ये जेटेट का प्रश्न है, ये जेटेट का प्रश्न है, ठीक है। तो अपवाद को आप तोड़ लीजिए ना, संधि विच्छेद कर लीजिए। देखिए अप और जोड़ का होगा, वाद होगा ना, अप जोड़वाद, तो देखिए पहले लगा ना अप, तो अप ही क्या चीज़ है बताइए, उपसर्ग ना है, तो ये उपसर्ग हो गया। तो इसमें कौन में अप आ रहा है, तो अप देखिए आ रहा है बी में, बी इसका राइट आंसर हो गया। बस बस ऐसे ही देखिए बनाते रहिएगा, ऐसे बनाइएगा तो आपका जो है यहाँ पर सब उपसर्ग से जितना आता है ना आप लोग एकदम क्लियर कर लीजिएगा। तो इसी तरह से तोड़ तोड़ के बनाइएगा। देखिए आगमन में कौन उपसर्ग है, ठीक है, आगमन को तोड़ लीजिए ना, आ, आ जोड़ गमन, आ जोड़ गमन, ठीक है। ये देखिए ये जो है आपका यहाँ पर आपका क्लर्क भर्ती में आया हुआ था, ठीक है। आगमन, तो आ जोड़ गमन, शुरू बार क्या है, आ है ना, तो आ यहाँ पर क्या चीज हो गया आपका उपसर्ग हो गया। आ किसमें है, सी में है, तो यही इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। बस ऐसे बनाते चलिएगा। और जो नोट्स परचेज किए हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर इस तरह से बना दिया गया है, और जो रेघारी किया गया है जो पहले लगा उसमें हमने यहाँ पर गोल घेरा कर दिया है, और ये जो है आपका उपसर्ग का इंडिकेशन है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा उत्थान में कौन उपसर्ग है, उत्थान में कौन उपसर्ग है, उत्थान को तोड़ लीजिए, क्या होगा बताइए, उत और जोड़ का थान, उत जोड़ थान, ठीक है। आधा त है तो आधा त के लिए हम लोग हलंत देते हैं, ठीक है, इसीलिए हलंत दिया हुआ है। तो उत जोड़ थान, तो उत किस में है, बी में है ना, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो सारा उपसर्ग को आज क्लियर कर देंगे हम, सारा उपसर्ग को क्लियर कर देंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रत्यय को क्लियर कर देंगे। और उसके बाद जो है आपको उपसर्ग प्रत्यय से भी कोई समस्या हो तो आप कॉल करके बात कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी सुविधा हमारे टीम की तरफ से दी गई है, ठीक है। उज्ज्वल, देखिए बहुत बार उज्ज्वल जो सही शब्द भी लिखने के लिए आता है, आज तक के एग्जाम में उज्ज्वल जो है बहुत ही एम बी बी आई है। ये तो दो तीन एग्जाम में आपका झारखंड में आया हुआ है, झारखंड पुलिस में भी ये आया हुआ था, इधर झारखंड उत्पाद सिपाही में भी आया हुआ था, और आपका झारखंड में यहाँ पर जो है कि आपका जो पीजीटी हुआ था उसमें भी आया हुआ था, ठीक है। तो उज्ज्वल में उ होगा, उत होगा, जबल होगा या कोई नहीं। तो उज्ज्वल को संधि विच्छेद कर लीजिए ना, क्या होता है आप देखेंगे, उत क्या होता है, उत जोड़ जवल, उत जोड़ जवल, ठीक है, उज्ज्वल होता है ना। तो ये उत हो गया, शुरू बार जो जुटा वही ना उपसर्ग है, जो शुरू बार जुटा वो उपसर्ग और जो बाद में जुटा वो प्रत्यय है। तो उपसर्ग एकदम दिमाग में रखिएगा, शुरू वाला उपसर्ग, और ना तो शुरू वाला देखिएगा कि बड़का होता है, शुरू वाला कहते हैं ना बड़का, तो उप होता है, अप, अप माने ऊपरे वाला, तो ऊपरे वाला याद रखिएगा, उपसर्ग माने ऊपरे वाला, और ऊपरे माने कौन होता है, जो सबसे पहले लगता है, जो सबसे पहले होता है, होता है ना, वो सबसे बड़ा माना जाता है स्कोर में, तो उपसर्ग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा आप, उन्नति में कौन सा उपसर्ग है, उन्नति में कौन सा उपसर्ग है आपको बताना है, ठीक है। उन्नति, इसको आप देख लीजिएगा क्या हो जाएगा, उत, उत जोड़ नति, क्या हो जाएगा बताइए, उत जोड़ नति, यही होता है ना उन्नति। तब उत जोड़ नति हुआ तो यहाँ पर उत जो शुरू बार लगा तो ये क्या हो गया आपका उपसर्ग हो गया, यानी उत उपसर्ग होगा। क्या होगा यहाँ पर, उत उपसर्ग होगा। आगे देखिएगा आप, यहाँ बनाया भी है ना, यहाँ बनाया हुआ है उन्नति का उत जोड़ नति किया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, जो गोल घेरा है वो आपका उपसर्ग है। उपकार में, उपकार में कौन सा उपसर्ग है, उपकार को तोड़ लीजिए ना, देखिए उप कीजिएगा औ का कीजिएगा, बता दीजिए, तो कार कीजिएगा, यानी कार था मूल शब्द, उसमें जोड़ दिए क्या चीज जुड़ा हुआ है उप, तब बना है उपकार, इसलिए जो पहले लगा है ये हो गया आपका उपसर्ग, यानी उप किस में है तो बी में है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए बनाया हुआ भी है आपका, इस तरह से उपकार का किया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। जितने भी नोट्स परचेज करते हैं ना उनको समझिए कि बहुत ही अच्छा है जी। ये नोट्स आप ले लेते हैं, देखिए आप वीडियो से स्क्रीनशॉट लेना, वीडियो से यहाँ पर जो है कि आपको आ, क्या करते हैं फिर लिखना बहुत ही समस्या है, उससे कम में आपको नोट्स आप परचेज यहाँ से कर लीजिए और हमारे साथ जुड़ करके डेली तैयारी करते रहिएगा, ठीक है। दुष्चरित्र, दुष्चरित्र में कौन सा उपसर्ग है, दुष है, चरित्र है,
दु है या कोई नहीं। देखिए दुष्चरित्र का यहाँ पर आप क्या कीजिए, संधि विच्छेद कर लीजिए, विच्छेद कर लीजिए। तो दुष्चरित्र का देखिए होता है दु, क्या होता है दु, और जोड़ होता है चरित्र, दुह जोड़ चरित्र। शुरू बार कौन लगा है, यानी चरित्र बोलते हैं अरे अपना चरित्र तो ठीक रखो, तो चरित्र ही मूल शब्द है, उसमें जुड़ा क्या है, दुह जुड़ा है, दुह जुड़ा है, तो जो जुड़ा है शुरू बार उपसर्ग है, तो दुह जुड़ा है, तो ये हो गया ओके, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ बनाया हुआ है दुष्चरित्र को जब हम संधि विच्छेद करते हैं तो क्या आता है, दुह जोड़ चरित्र, दुष्चरित्र। नोट्स देखिए जरूर परचेज किया कीजिए आप लोग, ठीक है, क्योंकि नोट्स कहीं मिलना नहीं है और नोट्स बहुत ही मेहनत से बनाया जा रहा है। आप जुड़ करके बहुत अच्छा मार्क्स ले लाइएगा, बस एक बार विश्वास कीजिए और आप लोग जुड़ जाइए। निर्धन में कौन सा उपसर्ग है, निध, नि, धन या कोई नहीं, ठीक है। तो निर्धन का संधि विच्छेद कर लीजिए ना, तो होता क्या है, नि जोड़ धन, नि जोड़ धन, तो नी शुरू बार आया ना, तो जो शुरू बार आया वो क्या चीज़ है, उपसर्ग है, तो नी इसमें उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर बनाया हुआ है नोट्स, क्या पर किया हुआ है, बनाया हुआ है, क्या है, निर्धन है ना, तो क्या हो गया, निह जोड़ धन, ठीक है, ओके। अब देखिए पराजय में कौन सा उपसर्ग है, पर, पराजय या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए पराजय में क्या होगा आप देख लीजिए, पराजय को जब आप तोड़िएगा तो परा होगा और जय होगा, बोलते हैं जय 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 जय, बोलते हैं ना, बहुत बोलते हैं जय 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 जय, हम लोग गुणगान करते हैं, तो वह जय में क्या जुट गया, परा जुट गया, तो क्या बन गया, पराजय बन गया, बन गया ना। तो यही परा जो है क्या है आपका उपसर्ग है, ठीक है। चलिए पर्यावरण में कौन सा उपसर्ग है, एक हज़ार एक बारी प्रश्न आया है जी, एकदम इसको छोड़िएगा मत। पर्यावरण में कौन सा उपसर्ग है, अब बताइए कौन सही बताएंगे। तो आप लोग का चलिए चैट करते रहिएगा और लाइक देते रहिएगा, और उसके बाद क्या है कि जब वीडियो जाता है तो उसमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। पर्यावरण में कौन सा उपसर्ग है, तो पर्यावरण का आप लोग संधि विच्छेद जानते होंगे, तब सही जाएगा और न तो क्या हो जाएगा, गलत न हो जाएगा, हो जाएगा कि ना। तो पर्यावरण का होता है परि जोड़ आवरण, परि जोड़ आवरण होता है, होता है ना। तो परि जोड़ आवरण, तो शुरू बार कौन जुट गया, परि, और आवरण माने चारों तरफ का क्षेत्र होता है, तो पर्यावरण ना, तो आसपास परि, परि जुटा है, तो परि इसका जो है उपसर्ग हो जाएगा, तो इसमें कौन हो जाएगा, परि हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ बनाया हुआ भी है, क्या बनाया हुआ है, परि जोड़ आवरण पर्यावरण। तो संधि विच्छेद जिनका अच्छा होता है ना, वो समझिए कि उपसर्ग और प्रत्यय जो है कभी भी गलतियां नहीं करते हैं, उनका सही होके आता है, ठीक है। परिवार में कौन सा उपसर्ग है, पर है, वार है, वरी है, कोई नहीं। परिवार को तोड़ लीजिए ना, क्या होता है, परि और जोड़ होता है वार, वार माने क्या होता है, लड़ाई झगड़ा, उसमें परि जुट गया तो परिवार हो गया। तो परि जो पहले जुड़ा है वो क्या है, जो मूल शब्द के पहले जुड़ा है वो उपसर्ग है, तो परि उपसर्ग है इसमें, तो परि किस में है, सी में है, तो परि हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए बना भी दिया गया है आपको परिवार का परि जोड़ वार, तो देख लीजिएगा। प्रगति में कौन सा उपसर्ग है, प्रगति में कौन सा उपसर्ग है, देखिए प्रगति को तोड़ लीजिए ना, पर और जोड़ का होगा गति, ठीक है। गति होता है ना, गति, मोशन, गति, गति में पर जोड़ लीजिएगा तो प्रगति बन गया, तो शब्द बदल गया ना, उसका अर्थ बदल गया, तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, पर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आंसर, पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर नोट्स भी आपको हम बना दिए हैं, तो नोट्स जरूर परचेज कर लीजिएगा। जिनको भी वीडियो देखने को मिले फटाक से एकदम कॉल कीजिए और नोट्स लीजिए। और इससे जो है कि जैक मॉडल पर आपका आधारित है, ये आपका आधारित प्रश्न है, इसलिए झारखंड में जितने भी एग्जाम होंगे उसी में ये आएगा और विशेष में के लिए नहीं बनाया गया ना। प्रतिशत में कौन सा उपसर्ग है, प्रतिशत में कौन सा उपसर्ग है आपको बताना है, ठीक है। तो प्रतिशत को जब आप तोड़िएगा तो क्या होता है जी, तो देखिए सत, सत माने क्या होता है, सौ और प्रति ना, प्रति होता है ना, तो दो जोड़ बना, प्रति जोड़ सत ना, तो प्रति हो गया, इसमें कौन हो जाएगा, प्रति हो जाएगा, ठीक है, प्रति हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा, प्रति हो जाएगा। ओके, चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर विज्ञान में कौन सा उपसर्ग है, विज्ञान, विज्ञान को तोड़ लीजिए तो वी और जोड़ का होता है ज्ञान, ज्ञान होता है ना, ज्ञान मूल शब्द है जो हम लोग जानते हैं ज्ञान, उसमें नया शब्द, नया एक शब्द जोड़ो क्या, वी, और वी जुड़ा नया, तो नया जुड़ा, जो जुड़ा वो उपसर्ग है, जो पहले ज्ञान के पहले जुड़ा है, तो पहले जो जुड़ेगा वही उपसर्ग होता है ना, तो वी, तो वी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, संतोष में कौन सा उपसर्ग है, ये तो बहुत बार आया हुआ है, एक दो बार की बात नहीं कर रहे हैं, ये बार झारखंड में एक एग्जाम में अब तक पूछ दिया है, ठीक है। सन होगा, सम होगा, सन होगा या तोष होगा, ठीक है। तो संतोष को हम लिख सकते हैं, तोड़ेंगे तो सम और जोड़ का होगा तोष होगा, सम और जोड़ का होगा तोष, एकदम संधि विच्छेद सही कीजिएगा। तो सम पहले जुड़ा है, तोष के पहले सम जुड़ा है, ये संतोष हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो गया, सम हो गया। क्या हो गया, सम हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, यहाँ बनाया हुआ है सुपुत्र में कौन सा उपसर्ग है, सुपुत्र, इसको तोड़ लीजिए, सुपुत्र, तो सु और जोड़ में क्या हो गया, पुत्र हो गया ना, सुपुत्र, दो दो गो में बट गया। तो शुरू बार जो है वो क्या है, उपसर्ग है, तो शुरू बार सु है, तो सु किस में है, सी में है, यही आपका राइट आंसर होगा। एकदम इसी तरह से आपको सारा चीज़, चाहे वो हिंदी हो ग्रामर, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, आपको सारा चीज़ का नोट्स इसी तरह से केवल आया हुआ इंपॉर्टेंट दिया जाएगा, जो कि आपके एग्जाम में 101% भिड़ने की गारंटी है, और 101% जो है ये सब सारा चीज़ सिलेबस में कवर अप किया गया है, आपको बताया जा रहा है। तो आप लोग सभी को जैसे ही वीडियो मिलता है देखते हैं, तो देखिए यहाँ पर वीडियो से नोट्स लिखने से अच्छा है कि नोट्स यहाँ मिल जा रहा है, साथ में आप पढ़ भी रहे हैं और बात करने की भी आपको सुविधा दी जा रही है सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में। और हमारी टीम जो है यहाँ पर आकलन परीक्षा पर स्पेशल काम कर रही है, इसलिए आप लोग सभी को जल्द से जल्द जुड़ने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज उपसर्ग का इतना ही हमने समाप्त कर दिया। अब आपका लिए एक होमवर्क होगा कि अनुमान में कौन सा उपसर्ग है, ठीक है, आप बताइएगा अनुमान, अनुमान में कौन सा उपसर्ग है, आपका होमवर्क है। जो भी देखेंगे कमेंट जरूर कीजिएगा और भेज दीजिएगा कि अनुमान में कौन सा उपसर्ग है। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।